के बाद इसमें कुछ नहीं है तो रबड है आप रबड खाना चाहेंगे बिल्कुल रबड है ये तो इसको क्रिपे बिल्कुल नूडल्स को टोटली बन कर दीजिए फिर हर घर में हैपी बर्डे में केक, बर्गर, बिस्केट, कुरकुरे, पैट फूड्स, चिप्स ये सब ख पाम उयल यूज हो रहा है जितनी भी चीज़े बन रही है खास कर ये बेकरी ये तले हुए समान में घर में तो हम फिर भी कहीं न कहीं सर्सों का तेल और देसी गी यूज करते हैं लेकिन जो पाम उयल है उसमें 50% saturated oils है इंडिया सबसे बड़ एक्सपोर्टर है वो बेसिकल पाम उयल है पाम उयल बहुत बड़ा कारण है हमारी लिवर को डामिज करने का ब्लाड प्रेशर का और शुगर का इसके अलावा जो हम खाते हैं वो जो सबसे जुरूरी चीज जो हमें नहीं खानी है वो है पांचों चीज़ें पैग्ड फूड जितने भी हम खाते हैं जो पांचों चीज़ें हमने बोलनी थी एक, दो, तीन, चार और पांच ये हमन खाना हम अपने सारे रिलिटिव्स या अपने गैस को खिलाते हैं और इसकी वज़े से ब्लड प्रेशर, शूगर, डाइबटीज, पीसी ओडी, घुटने खराब, हिप्स खराब, ये सारे इन फूर्स की वज़े से शरीर को आप एक गाड़ी समझिए गाड़ी में अगर पेट्रोल की गाड़ी है उसमें हम पेट्रोल की जगा पे पानी डाल देंगे तो वो गाड़ी बैठ जाएगी ऐसे शरीर में हम जो खाना खाते हैं, अगर वो खाना ऐसा है जो हमारे खाने की नूट्रिशन को खतम करता है इसमें कोई nutrition नहीं इस खाने में, ना इसमें कोई अच्छा vitamin है, ना कोई mineral है, सिर्फ नमक, मैदा, sugar, oil, जो सिर्फ हमारे heart की vessels में जाके deposit हो जाता है, और इसलिए ये हमें damage करता है, तो खान पान में ये चीज़ हैं, तो आज ही अपने बच्चों को ना दीजिए, ना खुद ना मेहमानों को खिलाईए, इसकी जगा पे आप नीमबू पानी ले सकते हैं, छाच ले सकते हैं, फ्रेश फ्रूट्स लीजिए, जूसिस की जगा पे कोशिच करिए, कि फ्रूट कटा हुआ खाएं, तांकि आपके अंदर फाइबर जाए, जितना आपके अंदर फाइबर जाएगा, उतनी आपको कैंसर से वो फाइबर आपको बचाएगा, यह छोटी सी जो पान्च चीज़े हैं, अगर आज अपने डाइट से बाहर करेंगे, तो आप हेल्दी रहेंगे, डॉक्टर के कोट, डॉक्टर के स्टेथोसकोप और हस्पतालों के चकर से बच जाएगे की जПрषब झाएगा, भी हो जो हाईगा जाएगा करेंगे, झालों के झालों कίνवा उतना मुने एंगा पक्रेदा एंगा जो झालों करेंगे, तो रखो जो से अदये ह।